what's up my lovely friends hope you are doing fantastic today so guys आज हम just lens का review कर रहे हैं वो एक multipurpose तरीके का lens कह सकते हैं उसको आप vlogging के लिए यूज कर सकते हैं उसको आप wedding में यूज कर सकते हैं photography, cinematography के लिए उसको हमारे interior photographers use कर सकते हैं काफी helpful हो सकता है और travel photographers के लिए वो काफी helpful हो सकता है और the best part is यह lens 10,000 से नीचे का है और मैं आपको दिखाऊंगा कि मैंने इसको wedding में यूज किया है commercial में यूज किया है, vlog के लिए यूज किया है और आप वो सारी footage देख पाएंगे और आप अपना decision ले पाएंगे कि आपके लिए lens सही रहेगा या नहीं तो प्लीज एंड तक बने रही है हमाय साथ इस वीडियो में और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लखने हो तो गाइस प्लीज सब्सक्राइब तो मैं चैनल और यह प्लीज मेरी वीडियो को एक लाइक जोड़ देजागा So, let's start with my favorite part guys Some delicious b-roll footage of this lens Okay, let's go And this is the lens So guys, आज हम जिस lens को review करने जा रहे है वो एक fisheye lens जो की एक Chinese brand 7Artisan के दुआरा बनाए गया है Market में कभी सारे और भी Chinese brand है जो बहुत ही अच्छे product बना रहे है ऐसे Samyang उनमें से एक है उसके lens काभी famous होते है इसी तरही किसे 7Artisan भी एक brand है और यह भी काफी अच्छे lenses, high quality lenses बनाता है बस the best part यह है कि इनके lens बजेट friendly, pocket friendly होते है So guys, this is the actual lens जिसकी अभी हम बात कर रहे है 7Artisan 7.5mm f2.8 lens तो अगर हम इस lens की construction की बात करें guys तो यह पूरा metal construction है, बहुत ही solid lens है मतलब यह पूरा metal है और अच्छा खासा weight है इसका 2500-300 gram के आसपास weight होगा और मतलब इसकी अगर lens cap की बात करें तर इसकी lens cap तक metal है आप सुन चकते है और यह है इसका glass यह आपे लिखा हुआ है 7.5mm f2.8 7Artisan के branding हो रखी तो पीछे कोई भी यहाँ पर electronic contact नहीं है जो आपके camera से connect हो सके तो basically यह fully manual lens है आपको इसमें manual focus करना प्रहे है यह इसकी aperture ring है f2.8 से लेकर f22 तक जाती है और यह aperture deep click है यह film making के लिए बहुत बढ़ा रहा था वीडियो के लिए बहुत ही बढ़ा रहा तो इसका lens cap भी metal का है अब plus lens cap lens से थोड़ा सा ज्यादा बहार निकला हुआ था अगर आप इस lens को ultra करके रख भी देंगे कहीं पे तो आपका front element पे कोई damage नहीं होगा एक तो गाइज यह lens सिर्फ APS-C camera के लिए बना हुआ है प्लस यह सिर्फ mirrorless camera system के लिए तो जैसे sony के mirrorless line-up है A6000, A6500, A6500, A6400 उनके लिए है Canon M50 है उसके लिए है उसमें लग जाएगा और आप full frame में भी mount कर सकते हैं इसको ऐसा नहीं है mirrorless, but then full frame में आपको APS-C crop mode में जाके शूट करना पड़ेगा क्योंकि अगर आप full frame mode पे शूट करोगे तो चारो तरफ आप आपको black पत्तियां से दिखाई देगी I understand that कुछ लोगों को यह photography jargon समझ में नहीं आते हैं कि 7.5 क्या होता है वही कितना wide होता है तो उन लोगों के लिए let's see the comparison के 7.5 actually कितना wide होता है So let's go now अभी हम Sony a6000 का kit lens है 16 to 50 mm वाला kit lens उस पे मैं 16 mm की range बे शूट कर रहा हूं तो आपको दिख रहा होगा कि कितना area यह कितना wide है क्या-क्या दिख रहा है और आप मैं इस पे lens चेंज करूंगा और 7.5 mm fisheye lens रहांगो तो आपको अंदादा हो जाएगा कि वो कितना wide है So अब मैं change करता हूं 3,2,1 So guys यह है अपना fisheye lens और आपको देख रहा होगा कि यह कितना जादा wide है Almost पूरी कारी visible है और आस्पा की सारी चीज़े दिख रही है So यह difference है So guys अब बिना टाइमर बाद करे हुए इस lens के कुछ sample photo and video देखने है Let's go So guys जैसे कि हमने इसके sample photo और video देखा ही है कि यह बहुत ही versatile lens है Interior photography, Interior Cinematography Wedding photography, Wedding Cinematography Commercial projects, Travel Videos अब almost हर जगा पर इसको use कर सकते है एक और बहुत unique बात यह lens के बारे में कि नॉर्मली जो wide-angle lens, ultra wide-angle lens या फिश-eye lens होते है वो उनको focus करने के लिए थोड़ा distance चाहिए होता है वो closely focus नहीं कर पाते यह lens बहुत ही close focus कर लेता है और guys, trust me, यह बहुत ही amazing effect देता है क्योंकि एक तो close focusing capability plus f2.8 का constant aperture इसका मतलब यह है कि आप जैसी किसी भी चीज़ का close-up लेंगे वो background को blur कर देगा और ultra wide या फिर fisheye effect में background blur बहुत ही amazing लगता है So guys, अजर हम V-logging की बात करें तो V-logging के लिए भी यह lens बहुत मस्त है जब हम V-log करते हैं तो उसमें सबसे important चीज़ जो होती है वो यह होती है कि हम frame में रहे है हम frame से बहार ना चले जाए और क्योंकि यह fisheye lens है आप देगी सकते हैं कि इसका frame या field of view इतना बढ़ा है कि आप चाहो तो भी आप frame से बहार जाए नहीं सकते हैं तो यह एक plus है लेकिन इसका एक minus भी है और minus क्या है वो मैं आपको दिखाता हूँ लेंस के पास से आके वी लॉग करने की कोशिश मत करेंगा एकदम देख रहे हैं न मैं कैसा लग रहा हूँ सो दूर से ही वी लॉग करेंगा कुछ लोगों को क्या होता है कि यह अजब fisheye lens effect पसंद नहीं आता कुछ लोगों को यह बहुत पसंद आता है बड़ कुछ लोगों को यह effect पसंद नहीं आता तो जिल लोगों को यह effect पसंद नहीं है वो इसको fix कर सकते है Just like this और यह anti-distortion effect होता यह हमारे बहुत सारे क्या कहते हैँ आपके बहुत सारे editing software आपका दविंशी रिजॉल्व तो आप बेसिकली इस लेंस के हिसाब का एक प्रिशेट बिरांके सेव कर सकते हैं और आपका एफेक्ट पिक्स हो जागा आपको सेकेंड टाम सोचने के जरूबत नहीं है इस लेंस से विलॉग करने के लिए अब आराम से लेंस को ठासकते हैं और कहीं भी विलॉग के लिए लिए बहुत ही बढ़िया लेंस है जिनकी केमरों के जो स्क्रीन है वो फ्लिप नहीं होती है तो इस लेंस में एक इन्फिनाइट फोकस का उप्शन है बनलब जैसी आप उसको इन्फिनाइट फोकस पे लाएंगे आप बाई डिफॉल्ड आप भी फोकस मही आएंगे और सारा एरिया भी फोकस मही आएगा तो कोई टेंशन नहीं है जब भी वीलो करना इसको इन्फिनाइट फोकस में करो एंड डोंट वर्य अबाट फोकस लो लाइट परफॉर्मेंस अप इस लेंस यह जो लेंस यह फ्टू.एट है तो यह लो लाइट के लिए बाद अमेजिंग लेंस इस तो आईए दोस्तों अब इस लेंस की प्राइजिंग की बात कर लेते हैं यह लेंस वन थर्टी नाइन यूएज डॉलर्स का है जो लगबग 9645 रुपय के आसपास आता है इस लेंस को आप सेविन अडिशन की साइट से डरेक्ट और कर सकते हैं मैं आपको उसका लिंक यहां मेंशन कर दूँग आपने डिस्क्रिप्शन में आप वहाँ पर जाकर इसको ओर कर सकते हैं हो सकता है कि आपको इस पर कस्टम ज्यूटी पे उसके बाद भी यह लेंस आपको लगबग 12-12,000 का पड़ जाएगा विच इस ग्रेट डील गाइज इमेजिन फिश आए लेंस आपको 12-12,000 का मिल रहा है ठीक है और उसमें इतने सारे फीचर्स एक लोस फोकिसिंग आपको इस लेंस के अमेज़न के लिंक भी अपनी डिस्किप्शन में मेंसिंग कर दूँगा वहाँ पर यह लेंस बहुत महेंगा है वो लोग अन्नेसरी चार्ज कर रहा है जो लेंस आपको लगबग 12-12,000 का सेविन अडिशन की साइट से पड़ रहा है वहीं पर Amazon इंडिया पर उसका प्राइस 22-30,000 रुपए है तो आप देख सकते हैं अगर आपको जल्दी यह लेंस से यह तो आप Amazon से भी करें सकते हैं मैं लिंक आप डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा नहीं तो मैं रिक्रिमेंट करेंगो कि 7 अडिशन की साइट से जाके और करें तक कही तरह के शिपिंग मेथड़ होते हैं कुछ में दो से तीन हफते लगते हैं कुछ में आपको जल्दी आ जाता है तो आप उनसे निकोशियेट कर सकते हैं डील एक कि आपको फास शिपिंग वाला बेश दें तो आपका प्रोड़क महां से भी जल्दी आ सकता है आपकी आपको ये लेंस कैसा लगा इसके फीचर्स आपको कैसे लगे इसकी फोटेज और इमेज क्वालिटी कैसे लगी अची लगे होगी मजा आया होगा लेट मी नोवाद दो थिंक अबाओ तोड़ी इस वीडियो जी इस वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब तो माई चैनल एंडाई एंडाई लीडोड़ी तेक केर चाहिन